हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Uttarakhand GK with PK में। दोस्तों बात कर लेते हैं हेमवती नंदन बहुगुणा विश्वविद्यालय द्वारा कराई गई बीएड परीक्षा की, जो कि द्वितीय पाली में एग्ज़ाम हुआ था कला वर्ग का। बात कर लेते हैं उनके आंसर्स की। सौ क्वेश्चन है दोस्तों इस पेपर में, इसलिए टाइम कम है, तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। इससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स आपसे, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इस तरह के महत्वपूर्ण नोटिस मिलते रहें। शुरू करते हैं दोस्तों पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है दोस्तों, भारत में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा कब हुई थी? तो दोस्तों भारत की जो पहली एजुकेशन पॉलिसी थी वो 1968 में घोषणा हुई थी उसकी। क्वेश्चन नंबर टू है, हुमायूं नामा के लेखक कौन है? तो दोस्तों हुमायूं नामा की लेखिका है जो गुलबदन बेगम है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत में प्रथम बार जनगणना औपचारिक रूप से प्रारंभ हुई थी। तो दोस्तों ये जो जनगणना हुई थी अठारह सौ बहत्तर में हुई थी, लॉर्ड मेयो के समय से, आपको अच्छी तरह से पता होगा। क्वेश्चन नंबर चार है, भारत में इस पर्यावरणीय अधिनियम को छाता विधान भी कहा जाता है। तो दोस्तों उन्नीस सौ छियासी का जो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है उसको ही छाता विधान कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 105 है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शामिल नहीं किया गया है? तो दोस्तों जो डी ऑप्शन है समृद्धि, इसको शामिल नहीं किया गया है, बल्कि बहुत से बच्चे सी ऑप्शन करके आए हैं भ्रातृत्व। लेकिन दोस्तों भ्रातृत्व यानी अगर हम इंग्लिश में देखें, ये जो दिया है फ्रेटर्नैलिटी, तो इसका मतलब होता है बंधुता। और दोस्तों ये जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना है उसमें दिया गया है, समृद्धि नहीं दिया गया है। क्वेश्चन नंबर छः है, चिपको आंदोलन प्रारंभ किया था दोस्तों, आंसर होगा आपका Gaura Devi. Question number seven है, भारत का मैनचेस्टर कहकर पुकारा जाता है। तो दोस्तों अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर एट है, भारतीय संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था, यानी वन्यजीव संरक्षण अधिनियम? तो दोस्तों ये 1972 में पारित हुआ था। अगला है दोस्तों, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण स्थापित हुआ था। दोस्तों राष्ट्रीय हरित यानी एनजीटी, इसके बारे में आप सुनते भी रहते हैं, हमेशा चर्चाओं में रहता है पर्यावरण के हित को लेकर, तो इसकी स्थापना हुई थी 2010 में। क्वेश्चन नंबर 110 है आपका, निम्नलिखित में से कौन प्रायोगिक उपकरण नहीं है? तो जो चार्ट होता है आपका वो प्रायोगिक उपकरण नहीं होता है। वर्षा मापक, बैरोमीटर और वायु मापक आपके प्रायोगिक उपकरण होते हैं, यानी एक्सपेरिमेंटल जो आपके यंत्र होते हैं ये होते हैं। एक सौ ग्यारहवां क्वेश्चन है दोस्तों आपका, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 25 संबंधित है। तो दोस्तों भारतीय संविधान का जो 25वां अनुच्छेद है वो धार्मिक स्वतंत्रता से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 12 है दोस्तों, उत्तराखंड में अशोक का शिलालेख कहाँ स्थित है? तो दोस्तों अशोक का शिलालेख आप सभी जानते हैं कालसी में स्थित है, देहरा उत्तराखंड राज्य के देहरादून जनपद में कालसी नामक स्थान पे।
क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों, गुरुमुखी लिपि को औपचारिक रूप से नाम किसने दिया था? दोस्तों इसका आंसर आपको जो राइट होगा वो ऑप्शन डी होगा, गुरु अंगद देव ने इस ये जो लिपि है आपका गुरुमुखी लिपि, इसका नाम दिया था और इसके प्रतिपादक भी यही हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है आपका, संकीर्तन प्रथा के जनक थे। तो जो संकीर्तन प्रथा है उसके जो जनक थे चैतन्य महाप्रभु थे। आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो दोस्तों स्वतंत्र भारत के जो प्रथम गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड माउंटबेटन थे। क्वेश्चन नंबर सोलह है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये किसने कहा था? तो दोस्तों स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है बाल गंगाधर तिलक द्वारा कहा गया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक सदस्य थे? तो दोस्तों संस्थापक पूछा है, सदस्य पूछा है, संस्थापक सदस्य भी होता है तो आपका ए ओ ह्यूम आपका राइट आंसर होगा। भारत की मापक समय रेखा कौन सी, यानी जो भारत की मानक समय रेखा है वो कौन सी है? तो साढ़े बयासी डिग्री आपको पता है, पूर्वी देशांतर आपकी मानक समय रेखा है। दोस्तों अगर आपको किसी भी प्रश्न में कोई डाउट होगा आप बिल्कुल हमें बोल सकते हैं, आपके मैसेज का बिल्कुल रिप्लाई किया जाता है, आप कमेंट कीजिए अगर आपको थोड़ा सा भी कहीं डाउट लगता है, क्योंकि दोस्तों आंसर की एच एन बी द्वारा रिलीज़ नहीं की जाती है, ये हमने अपनी तरफ से आंसर आपको देने की कोशिश की है। देख लेते हैं दोस्तों उन्नीसवां प्रश्न, भारत के राष्ट्रपति सॉरी भारत के राष्ट्रगीत को लिखा है। तो दोस्तों भारत का जो राष्ट्रगीत है उसे बंकिम चंद्र ने लिखा है। क्वेश्चन नंबर 120 है, संयुक्त राष्ट्र संघ की उन्नीस सौ बयानवे में रियो में आयोजित पर्यावरण एवं विकास पर आयोजित संगोष्ठी को इस नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों ये जो उन्नीस सौ बयानवे का जो सम्मेलन हुआ था उसको पृथ्वी सम्मेलन भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 121 है आपका, बहुत ही डाउटफुल क्वेश्चन रहा था विद्यार्थियों के लिए। निम्नलिखित में से कौन सी आरबीआई की सहायक कंपनी नहीं है? तो दोस्तों आरबीआई की जो सहायक कंपनी है नहीं है वो राष्ट्रीय आवास बैंक है। बाकी आपका नाबार्ड, सिडबी और भारतीय रिजर्व बैंक, नोट मुद्रा प्राइवेट लिमिटेड भी आरबीआई की सहायक कंपनियां हैं। क्वेश्चन नंबर 122 आपका 2011 के जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर कितनी है? तो दोस्तों भारत की जो साक्षरता दर है वो 74.4 है। क्वेश्चन नंबर 123, मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। आपके दो क्वेश्चन हो जाते हैं यहाँ पे, अगर आता है कि मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई तो 10 दिसंबर को हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में, ये भी आपको नोट कर लेना है। क्वेश्चन नंबर 124 है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, हर एक परीक्षा में पूछा जाता है। 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर 125 है, पंचायती राज संस्थाओं को किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा संवैधानिक स्थिति प्राप्त हुई? तो दोस्तों जो पंचायतें हैं उनको संवैधानिक स्थिति जो प्राप्त हुई थी वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा हुई थी।
क्वेश्चन नंबर 126 है, महिलाओं के विरुद्ध हिंसा कानून 2005 लागू हुआ था। तो दोस्तों ये जो कानून हुआ था ये 26 अक्टूबर 2006 से हुआ था। क्वेश्चन नंबर 127 है आपका, संविधान के किस संशोधन द्वारा जीएसटी प्रस्तुत किया गया था? तो दोस्तों जीएसटी जो प्रस्तुत किया गया था, जो प्रस्ताव आया था जीएसटी का, वो 122वें संविधान संशोधन द्वारा आया था और 2014 में आया था, यानी 122वां संविधान संशोधन 2014। क्वेश्चन नंबर आपका 128, भारत में किस समय कुछ मूल अधिकारों को स्थगित रखा जा सकता है? तो दोस्तों जब राष्ट्रीय आपात होता है यानी युद्ध के समय कुछ मूल अधिकारों को स्थगित रखा जाता है। आपका आंसर ऑप्शन के अकॉर्डिंग युद्ध के समय सही होगा। क्वेश्चन नंबर 129, केंद्रीय मरुस्थल शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों आपका सही आंसर होगा सी ऑप्शन, जोधपुर में केंद्रीय मरुस्थल शोध संस्थान है। क्वेश्चन नंबर आपका 130, निम्नलिखित में से कौन सा नगर नदियों के संगम पर नहीं बसा है? तो दोस्तों हरिद्वार नदियों के संगम पर नहीं बल्कि नदी के तट पर बसा है, गंगा नदी के तट पर। 130 है आपको, 131 है आपका, गौंड जनजाति किस प्रदेश की मुख्य जनजाति है? तो दोस्तों आपका आंसर होगा सही, मध्य प्रदेश की जनजाति है गौंड। नेक्स्ट है दोस्तों आपका, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा क्या कहलाती है? तो आपको बता दूं जो रेखाएं हैं भारत से एकमात्र रेखा गुजरती है कर्क रेखा, और यही साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 133 है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? दोस्तों न्यायालय जो है द हेग में है, इसका मुख्यालय भी द हेग में है। 134 है दोस्तों, उच्चतम न्यायालय के प्रथम मुस्लिम महिला न्यायाधीश नियुक्त हुई थी। दोस्तों फातिमा बीबी जो थी वो सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला मुस्लिम महिला न्यायाधीश नियुक्त हुई थी। निम्नलिखित में से बाल अधिकारों के कार्यकर्ता कौन है? तो दोस्तों बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, ये पहले भी परीक्षाओं में पूछा जा चुका है कैलाश सत्यार्थी जी के बारे में, ये भी आपको नोट कर लेना है, आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। 136 है दोस्तों, भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? तो दोस्तों इनसे संबंधित कम से कम परीक्षा में चार प्रश्न बने थे। भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे ये, तो ये भी आपको नोट कर लेना है। नेक्स्ट है दोस्तों, ग्लोब 500 पुरस्कार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो दोस्तों ये जो पुरस्कार दिया जाता है ग्लोब 500, तो ये पर्यावरण के क्षेत्र में बेहतरीन उपलब्धि के लिए दिया जाता है और पर्यावरण संरक्षण के लिए ही दिया जाता है। आपका डी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर 138 आपका, निम्नलिखित में से किसे नीला ग्रह के नाम से भी जाना जाता है? तो नीले ग्रह से आप सभी परिचित हैं, पृथ्वी को ही नीला ग्रह कहा जाता है।
एक सौ उनचालीस है दोस्तों, प्रोफेसर अमर्त्य सेन या अमर्त्य सेन प्रसिद्ध हैं। तो दोस्तों जो अमर्त्य सेन है वो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रसिद्ध हैं। 1998 में इनको नोबेल भी मिल चुका है। नेक्स्ट दो, दोस्तों आपका 140, आधुनिकीकरण एक प्रकार का सामाजिक परिवर्तन है जिसमें समाज हो जाता है। तो दोस्तों ये प्रश्न बहुत ही डाउटफुल रहा है, ये समाजशास्त्र से पूछा गया प्रश्न है। इस प्रश्न का मुझे, मैं कहूँ तो सही आंसर नहीं मिल पाया है, लेकिन ए और बी में से इनका राइट आंसर है। क्योंकि दोस्तों जब समाज का आधुनिकीकरण होता है तो समाज का जो लेवल होता है यानी स्तर होता है वो भी अधिक हो जाता है और समाज अधिक खुला भी हो जाता है। इस बात को आज आप भी समझ सकते हैं। तो ये दो जो ऑप्शन है बहुत ही कंफ्यूजिंग थे। तो आपको अगर इसके बारे में पता है तो आप मुझे ज़रूर बताइए। बाकी आपका सी और डी ऑप्शन नहीं है, लेकिन ए बी में से इसका एक है। क्वेश्चन नंबर 141 है दोस्तों, सांस्कृतिक पिछड़ापन शब्द का प्रयोग किया है। तो दोस्तों सांस्कृतिक पिछड़ापन यानी कल्चरल लैक का जो प्रयोग किया है सबसे पहले वो अकबर ने किया है, यानी अकबर आपका ए ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 142 है आपका दोस्तों, चौरा बाड़ी यानी चौराबाड़ी ग्लेशियर कहाँ स्थित है दोस्तों? आपका आंसर होगा उत्तराखंड में। 143 है दोस्तों, विकलांग व्यक्ति अधिनियम अस्तित्व में आया था। दोस्तों विकलांग व्यक्ति जो अधिनियम था ये 1942 में अस्तित्व में आया था। क्वेश्चन नंबर दोस्तों आपका 144, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है। बहुत ही कॉमन प्रश्न है। नाबार्ड का पूछा है दोस्तों फुल फॉर्म, लेकिन नाबार्ड की जो फुल फॉर्म होती है 145 क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक इसकी फुल फॉर्म होती है। क्वेश्चन नंबर 146 है दोस्तों आपका, स्टैचू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई कितनी है? तो दोस्तों स्टैचू ऑफ यूनिटी की जो ऊंचाई है वो 182 मीटर है और ये गुजरात में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, भारत में मानव के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो दोस्तों भारत में जो मानव के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं वो नर्मदा घाटी से मिले हैं। ये भी अच्छा प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों आपका, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा सभ्यता संबंधी स्थल गुजरात में नहीं है? तो दोस्तों कालीबंगा जो है वो गुजरात में स्थित नहीं है और राजस्थान में स्थित है। आपको नोट कर लेना है, कालीबंगा राजस्थान में स्थित है। 149 है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो दोस्तों जो आपका डी ऑप्शन है वत्स, इसकी राजधानी जो है कौशाम्बी थी, इसलिए आपका डी ऑप्शन गलत होगा। बाकी आपका जो ए ऑप्शन है मगध, इसकी राजधानी राजगृह है, इसको ही गिरिव्रज कहते हैं यानी पाटलिपुत्र कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक कुषाण शासक नहीं है? तो दोस्तों जो चेस्टन है वो एक कुषाण शासक नहीं है, बल्कि एक शक शासक है। बाकी आपके तीनों जो हैं हुविष्क, कनिष्क और वासुदेव कुषाण वंश से संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका एक सौ इक्यावन, कौन सा अभिलेख एक लौह स्तंभ पर अंकित है? तो दोस्तों ये जो स्तंभ है लौह स्तंभ, लौह स्तंभ है और अभिलेख के रूप में है, ये महरौली यानी दिल्ली में स्थित है। एक सौ बावन है दोस्तों, बक्सर का युद्ध कब हुआ था? दोस्तों आप भली भांति परिचित होंगे, बक्सर का जो युद्ध हुआ था बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों एक सौ तिरपन, निम्नलिखित में से कौन सा अवध का शासक नहीं था? तो दोस्तों अवध का जो शासक था ये शासक रहे हैं तीन, सफदरगंज और सुजाउद्दौला, असफउद्दौला, ये नाम भी बड़े अजीब अजीब हैं, लेकिन जो डी ऑप्शन है आपका नजीबुद्दौला, ये आपका गलत आंसर है, ये शासक नहीं रहा है अवध का। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन आपका, नील की खेती उन्नीसवीं सदी में सर्वाधिक कहाँ पर होती थी? तो दोस्तों नील की खेती बंगाल और बिहार में होती है। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपका ए जो ऑप्शन है बंगाल, वो राइट आंसर होगा। एक सौ पचपन है दोस्तों, अठारह सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का बिहार के मुख्य नेता कौन था? तो दोस्तों बिहार का जो मुख्य नेता था अठारह सत्तावन क्रांति का, वो कुंवर सिंह था। एक सौ छप्पन है दोस्तों, भारत सेवक समाज की स्थापना यानी सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। एक सौ सत्तावन है दोस्तों, दांडी मार्च किस आंदोलन का हिस्सा था? तो दोस्तों दांडी मार्च जो था वो सविनय अवज्ञा आंदोलन का हिस्सा था, ये भी आपका राइट आंसर होगा। एक सौ अट्ठावन दोस्तों, अमृतसर का स्वर्ण मंदिर बनवाया। तो दोस्तों अमृतसर का जो स्वर्ण मंदिर है वो गुरु अर्जुन देव द्वारा बनाया गया था। वन फाइव नाइन है दोस्तों आपका ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण कराया था। दोस्तों बहुत ही पुराना प्रश्न कह सकते हैं हम इसको, परीक्षा में लगभग पूछा जाता रहता है। तो शेर शाह सूरी ने ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण कराया था। क्वेश्चन नंबर 160 है आपका, दादर और नगर हवेली का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये प्रश्न भी बहुत अच्छा है, सिलवासा में इसका मुख्यालय स्थित है, ये भी समूह की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर है आपका एक सौ इकसठ, ग्रीनविच औसत समय मानक समय है। तो दोस्तों जो ग्रीनविच औसत समय है वो इंग्लैंड का मानक समय है, ये भी आपको नोट कर लेना है। एक सौ बासठ है दोस्तों, मृत सागर स्थित है। दोस्तों ये प्रश्न का जो सही आंसर होगा वो ए ऑप्शन होगा, पूर्वी एशिया में आपका मृत सागर स्थित है। लाल ग्रह दोस्तों आपका वन सिक्स थ्री क्वेश्चन है, लाल ग्रह का आपको पता होगा मंगल को लाल ग्रह कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंसठ है आपका, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा मरुस्थल है, दक्षिण अफ्रीका में स्थित है, ये भी आपको नोट कर लेना है। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंसठ है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राजमार्ग सबसे लंबा है? तो दोस्तों सबसे लंबा जो राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच सेवन है।
अब शायद इसमें चेंजिंग भी हो गई है, अब इसमें करंट में कौन है आप कमेंट में ज़रूर बताइए हमें। एक सौ छियासठ है दोस्तों, मुख्य देशांतर होकर गुजरती है। तो दोस्तों मुख्य देशांतर जो होकर गुजरती है वो ग्रीनविच से होकर गुजरती है। क्वेश्चन नंबर 167 है आपका, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम भारतीय सीमा से बाहर है? तो दोस्तों जो आपकी सतलज नदी है इसका भारतीय सीमा से बाहर उद्गम स्थल है, यानी मानसरोवर झील आपका स्थित है जो तिब्बत में स्थित है। 168 है दोस्तों, मैड्रिड किस देश की राजधानी है? तो दोस्तों मैड्रिड जो है स्पेन की राजधानी है। 169 है दोस्तों, आर्थिक विकास का उत्तम मापक होगा। तो दोस्तों जो आपका आर्थिक विकास होता है यानी इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता है, उसका जो उत्तम माप होता है वो होता है प्रति व्यक्ति वास्तविक सकल राष्ट्रीय उत्पाद में वृद्धि, यानी जीएनपी जो होता है वो इसका उत्तम मापक होता है। 170 है दोस्तों आपका प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई थी? तो दोस्तों आपका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन। एक सौ इकहत्तर दोस्तों, भारत आर्थिक सर्वेक्षण प्रत्येक वर्ष प्रकाशित किया जाता है। तो दोस्तों ये जो प्रकाशित किया जाता है ये ministry of finance government of India यानी वित्त मंत्रालय भारत सरकार द्वारा प्रकाशित किया जाता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ बहत्तर है आपका, सरकार की कुल आय तथा कुल व्यय में अंतर कहलाता है। तो दोस्तों ये जो अंतर कहलाता है राजकोषीय घाटा कहलाता है, यानी जो सरकार की कुल आय होती है और कुल व्यय होता है उनमें जो कुल अंतर होता है वो राजकोषीय घाटा कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 173, एकात्मक शासन पद्धति लागू है। तो दोस्तों आपका ए ऑप्शन होगा, बिल्कुल गलत ऑप्शन है वो, बहुत ही सर्च करने के बाद मिला है। एकात्मक शासन पद्धति जो लागू है चीन में लागू है आपकी, आपका इंग्लैंड भी सही आंसर होगा, बाकी आपका डी ऑप्शन राइट है इसमें। अगर आपको इस प्रश्न में कोई डाउट हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए। 174 है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में वीटो का अर्थ क्या है? तो दोस्तों जो बी ऑप्शन है आपका राइट है, स्थायी सदस्य द्वारा नकारात्मक वोट अभ्यास जो सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव के खिलाफ जाता है। दोस्तों आपको पता होगा जिस प्रकार चीन भी अपने वीटो पावर का प्रयोग करता रहता है भारत के खिलाफ। क्वेश्चन नंबर 175 है आपका, भारत का प्रधानमंत्री उत्तरदायी होता है। तो दोस्तों भारत का जो प्रधानमंत्री होता है वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, ये आर्टिकल 75 का 3 है उसमें उल्लेखित है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है आपका, एक सौ छिहत्तर, निर्वाचन आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो दोस्तों निर्वाचन आयोग के जो सदस्य होते हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। क्वेश्चन नंबर 177 है, द पॉलिटिक्स के लेखक कौन है? तो दोस्तों द पॉलिटिक्स के जो लेखक हैं वो अरस्तु हैं।
अगला है दोस्तों 178 मैकियावेली का संबंध किस देश से था? तो दोस्तों मैकियावेली का जो संबंध था वो इटली देश से था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 179 निम्नलिखित में से किसने सामाजिक समझौता का सिद्धांत का समर्थन नहीं किया था? तो दोस्तों सामाजिक समझौते का सिद्धांत का समर्थन नहीं किया था, प्लेटो ने नहीं किया था। बाकी जो सामाजिक समझौते का सिद्धांत है इसके विकास में जो मुख्य भूमिका रही है हॉब्स, लॉक और रूसो की रही है। दोस्तों आगे ये समाजशास्त्र का पोर्शन आ जाता है, इसने ही अधिकतर बच्चों को बहुत ही कंफ्यूज किया है। तो दोस्तों ये प्रश्न जो है मेरिट को थोड़ा लो कर सकते हैं, बाकी तो प्रश्न मेरिट हाई करने वाले हैं। अगला प्रश्न है, राज्य का आधार शक्ति नहीं इच्छा है, किसने कहा था? तो दोस्तों ये जो कहा था थॉमस हिल ग्रीन ने कहा था, यानी सी ऑप्शन आपका राइट होगा। जो सोशियोलॉजी वाले हैं उनका सही हुआ होगा। अगला है दोस्तों, राजनीति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों राजनीति विज्ञान का जनक अरस्तु को कहा जाता है। एक सौ बयासी प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी रचना कार्ल मार्क्स की है? तो दोस्तों कार्ल मार्क्स की जो रचना है दास कैपिटल है, 1867 में प्रकाशित हुई थी, यानी रिलीज हुई थी। एक सौ तिरासी है दोस्तों, समाजशास्त्रीय मानदंड के अनुसार निम्नलिखित में से कौन एक समूह की रचना दर्शाता है? तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा आपका ए ऑप्शन होगा धनी वर्ग। यहाँ पे लिख रहा था मैं धनी वर्ग, मध्यम वर्ग और इसमें होता है गरीब वर्ग यानी निम्न वर्ग। तो दोस्तों आपका अकॉर्डिंग टू ऑप्शन ए जो है वो सही होगा, धनी वर्ग आपका राइट आंसर होगा। अगला है दोस्तों एक सौ चौरासी, निम्नलिखित में से कौन सा अर्जित परिस्थिति का सही उदाहरण है? तो दोस्तों अर्जित परिस्थिति का जो सही उदाहरण है वो विवाहित है, यानी इसके जो और उदाहरण है दोस्तों वो होते हैं संपत्ति, व्यवसाय, शिक्षा, सत्ता और विवाहित भी इसका एक उदाहरण होता है। तो आपका ए ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। अगला है दोस्तों आपका प्रत्याशामूलक समाजीकरण का प्रत्यय विकसित किया है। तो दोस्तों ये जो विकसित किया गया है प्रत्याशामूलक समाजीकरण का प्रत्यय बहुत देर में है, मतलब ढूँढने के बाद, सर्च करने के बाद मिला है, आर के मर्टन ने विकसित किया है। तो सोशियोलॉजी का पोर्शन बहुत ही टफ था। 186 है दोस्तों, प्रत्यक्षवाद का सिद्धांत किसने दिया था? तो दोस्तों प्रत्यक्षवाद का जो सिद्धांत दिया था आपका पॉजिटिविज्म का, तो आपका ये दिया था अगस्ट काम्टे ने। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है दोस्तों 187, ट्रस्टीशिप का सिद्धांत किसने दिया था? तो दोस्तों ट्रस्टशिप का जो सिद्धांत दिया था महात्मा गांधी ने दिया था। अगला है दोस्तों आपका 188, कौन अभौतिक संस्कृति का उदाहरण नहीं है? तो दोस्तों जो मानदंड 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 होते हैं यानी आपका नॉर्म्स होंगे वो इसके उदाहरण नहीं होंगे। बाकी जो तीनों हैं दोस्तों एक ही जैसे ऑप्शन है आपके, प्रथाएँ, धार्मिक अनुष्ठान यानी जो आपके धार्मिक अनुष्ठान होते हैं धर्मों में, और डी ऑप्शन है आपका संगीत वाद्य यंत्र, ये क्या होते हैं? अभौतिक संस्कृति के उदाहरण होते हैं, लेकिन जो मानदंड है आपका, नॉर्म्स है, वो आपका उदाहरण नहीं है इसका। 189 है दोस्तों, समाजशास्त्र का ही है। समाजशास्त्र एक पद्धति है, यह किसने कहा है? तो दोस्तों ये जो कहा है मैक्स वेबर ने कहा था कि समाजशास्त्र एक पद्धति है, सोशियोलॉजी is a methodology. 190 है दोस्तों आपका, धर्म आधारित होता है। तो दोस्तों धर्म कोई भी हो प्रथाओं पर आधारित होता है, ये भी आपका राइट ऑप्शन होगा सही। 191 है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो दोस्तों जो आपका पहला ही कथन है, विचलन को पुरस्कृत किया जा सकता है। तो दोस्तों यही ऑप्शन आपका गलत है, क्योंकि विचलन को पुरस्कृत नहीं किया जाता है, क्योंकि जो विचलित होता है समाज द्वारा उसका बहिष्कार किया जाता है, उसको इसलिए उसको पुरस्कृत नहीं किया जा सकता। तो आपका ये ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। एक सौ बयानवे है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो दोस्तों जो आपका पहला कथन है मुस्लिम विवाह एक धार्मिक समझौता है, बिल्कुल राइट आंसर है। चाहे आप नेट पे भी चेक कर सकते हैं इसको, मुस्लिम विवाह एक धार्मिक समझौता होता है। मजूमदार के अनुसार जाति एक बंद वर्ग है, बिल्कुल राइट है। भारतीय समाज आवश्यक रूप से विविधता में एकता प्रस्तुत करता है, ये भी आपका राइट ऑप्शन है। लेकिन जो आपका डी ऑप्शन है, तार्किकता की अवधारणा मार्क्स ने दी है, ये आपका गलत ऑप्शन होगा, यानी तार्किकता की जो अवधारणा दी है वो बेकर ने दी है। 193 है दोस्तों, विटामिन ए की कमी से होने वाला कौन सा रोग होता है? तो दोस्तों जो आपका डी ऑप्शन है जेराफ्थेल्मिया, ये विटामिन ए की कमी से होता है, यानी जो चेहरे पे झाइयाँ होती हैं वो क्या विटामिन ए की कमी से होता है। बाकी आपका जो ऑप्शन बी है ऑस्टोमलेशिया, ये आपका विटामिन डी की कमी से होता है, और बेरी बेरी विटामिन बी की कमी से होता है, आपको पता होगा। क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ चौरानवे है, खाद्य संरक्षण की रासायनिक विधि है। तो दोस्तों खाद्य संरक्षण की जो रासायनिक विधि है वो शुष्कीकरण है, यानी डिहाइड्रेशन है। अगला है दोस्तों फुलकारी कसीदाकारी है। तो दोस्तों ये जो होती है एक मतलब इसको आप डिज़ाइन कह सकते हैं, ये महिलाओं के वस्त्रों पे किया जाता है, खासकर साड़ी पे किया जाता है या सूट पर भी किया जाता है। तो दोस्तों ये जो कला है ये फुलकारी कसीदाकारी ये पंजाब की है। अगला है दोस्तों one nine six glue, gluten protein है। तो दोस्तों ग्लूटीन जो प्रोटीन होता है ये अनाज में होता है। अगला है दोस्तों आपका 197 चंदेरी साड़ियाँ किस राज्य का उत्पाद है? तो दोस्तों जो चंदेरी साड़ियाँ होती हैं मध्य प्रदेश का उत्पाद होती हैं। अगला है दोस्तों आपका 198 निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ऑस्टियोमलेशिया का कारक है। तो दोस्तों ऑस्टियोमलेशिया का जो कारक होता है विटामिन डी होता है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। सेकंड लास्ट प्रश्न है आपका दोस्तों, पारंपरिक ढोकरा शिल्प भारत के किस राज्य का है? तो दोस्तों ये जो ढोकरा शिल्प होता है ये छत्तीसगढ़ का होता है, यानी मोम से संबंधित कोई शिल्प है ये छत्तीसगढ़ में मुख्यतः होता है। क्वेश्चन नंबर लास्ट है आपका दोस्तों 200, लोकायुक्त को सबसे पहले पारित किया। तो दोस्तों लोकायुक्त को जो सबसे पहले पारित किया था महाराष्ट्र में किया गया था। तो दोस्तों ये हो गई आपके 25 मिनट में पूरे 100 प्रश्न। और दोस्तों आपके जो मार्क्स आए हैं वो कमेंट में ज़रूर बताइए। और दोस्तों एक बात और है, ये आंसर की रिलीज़ नहीं है, फिर भी दोस्तों जहाँ तक उम्मीद है मुझे, जो मैंने इनके आंसर सर्च किए हैं चाहे कुछ भी किए हैं या अपने दिमाग से लगाए हैं, वो बिल्कुल राइट आंसर हैं। लेकिन फिर भी अगर प्रश्न में किसी में आपको लगता है डाउट है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और दोस्तों अगर आपने चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों अपनी तैयारी अच्छे से कीजिए। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। Thank you for watching.